सुमति सिताराम आत्मा राम सिताराम सुमति सिताराम तरण तारण चरण चारो धाम सिताराम सुमति सिताराम सुमति सिताराम शाष्वत श्री कृपा सिताराम स्री करुण आत्म शाष्वत श्री कृपा सिता सिताराम स्री कृपा सिताराम स्री करुण आत्म भरत लक्ष्मन शत्रु सूधन सहीत श्री पंचायतन सर्वदा सम्मुख विराद आंजने अप्रणाम सिताराम सिताराम सुमति सिताराम आत्माराम सिताराम सिताराम धन्य दिशने जान धर भूमध्य में देखार धन्य दिशने जान धर भूमध्य में देखार धन्य दिशने जान धर भूमध्य में देखार अयोध्या है भक्त की मस्तक तिलत रेखा अयोध्या है भक्त की मस्तक तिलत रेखा नवद्वारा पूरी जिसका पतितपावन नाम सिता राम सिता राम आत्मा राम सिता राम जुमति सिताराव, सिताराव, सिताराव नानवाप्तम् वाप्तव्यम् वर्त एवस कर्मणेन। यदी हयम् नावत्तेयम् जातु कर्मन्न इंद्रिपह, मं मर्तवानु वर्तंते मुनुष्या पार्त सर्वशं। यदी उधस्यने रिमे लोकाना कुर्या करूचे दम। अक्षंगरस्या चकर्तास्याम उभण्या मिवाम प्रजाभा। इंद्रियानी पलहन्याहू इंद्रे निभ्य परमना। मनस्तू पराविज्यो यो बुद्य परस्तू सहा। अपनिस्चो ब्रह्म विध्यायाम योग सात्रेहे। श्रीकष्नार्जु संभादे कर्म योगो नाम। इमं विप्स्वते योगं प्रोक्तवानम हम्व्यं। विवस्कान मन वेप्राहा मनुरिक्ष्वाकवे अब्रवीतं। इवं। वहुनी मेवितीतानी जन्मानी सवचाजनां। जनान्य हो येदं सर्वानी नकंडेतं परंतवां। अलोपी सन्यभ्यात्मा धूतानाम इश्वरोपीसं। प्रक्तिम्स्वादिष्टाय स्वभावात्म माययाह। के जलाए नहीं। यादा् इधर्मस्चप ग्रानरभवतिवारत। अब्युत्तान्मश्चप तरातमन्त जाम्यहं। वही प्रानाय सव्धुनां। मिनाष्नाय जबिष्चिम्स्वाद्ग शर्वाद॥ इव्युत्त्तमत्ष्वाद। सिर्फ्जी भावति कर्मजादे तिमकर्म किमकर्मेती कवियो अप्तत्रमोहिताद तक्ते कर्म प्रवक्ष्यामी जज्यात्वामोख्षे तुहाद कर्मना अकर्मनक्य वो सब्य घ्राना कर्मनोगाद राम का गुलगाने करीरा राम का गुनगाने करीरी राम का गुनगाने करीरी राम प्रभु की भत्रता का सभ्यता का धान धरीरे धान हमारे बीच में हमाच्यापरदेश के पूरु मुख्यामंत्री श्री마न शांटा कुमार जी और हिमाचर प्रदेश में स्वस्त्य मंत्री श्री विपन सिंग परमार जी और भारती जनता पार्टी के हिमाचर प्रदेश के महमंत्री श्री करपाल परमार जी और सभी विधाई गन आज यहाँ पर आएंगे उपस्तिति देंगे अपनी और मेरा सबी से करेकर टाउं से निवेदन रहेगा कि वो अपने अपने स्तान पर बैठे खड़े ना हो जहां पर अस्तीकलश रखा हुआ है वहाँ पर कोई खड़ा ना हो अपने अपने स्तान पर बैठे और कुछी क्षणों में यह जो करेकरम है आज का भी सर्जन का वो अराम होगा और मेरा निवेदन रहेगा कि शांती से बैठे कृपया वहाँ पर कृपया बैठ जाए और शांती से बैठे पटल जी को आज कि अस्तियां सर्जन में बैठ जाए और जो अस्ति चलश के पास खड़े ना हो तो मैं ब्रत्यक्षं तत्ogen से तके बलं करतां से तो मैं बकै बलं करतां से तो मैं होके बलं करतां से तौ मैं वशduc universo अन होगा इक वर शर्जन में रखितando अरभॉ अवभप्तारं अवशोतारं अवधातारं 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 सब्सक्राइब करत तरियो बन oneself पर्कलत प्रायदी Wirka तम देहत प्रयादीता, तम मुलाधारस्टो स्मित्यम, तम जक्ति प्यादमधा, तम योगिनो ध्यायंति नित्यम, तम ब्रह्मास, तम इश्लोस, तम रुद्रास, तम विंद्रास, तम अक्रेस, तम बायोस, तम जोयास, तम चंद्रमास, तम ब्रह्म पोर्भु अस्वरों, गनादीम पूरुम चार्या वरनादेम तदनंतरं अनस्वारह परतरा अलतेंगो रशियं तारेन रुत्तं एधत्तमनष्वरूबं गखारह पूर्वरूबं अकारूमत्यरूबं अनस्वारश्चांत्यरूबं बिंदुरोतर रूबं नातसंधानं सैटासंदे सैशागणी गणकरिशे निच्चे गायत्ते चंधा श्रीमाह गणबदेवता ओंगंगणबदे नमाह एकदंताय विद्माहे वक्रतुन्दाय धीमाहे तन्यों तंदिप्रजोदयातं एकदंतंतं तदुरहस्तं पाशिकं कुषदारिनं अवयंवर्दं अस्ते प्राण गायत्त प्रुपकरनकं अर्टवासदं रक्ता कंदानलित्तांकं रक्तमॉष्पेशव दिदं भक्तानुगंंपिनंदेवं यगत्कारन मुच्यतं आपिर हो दंदिशिक्राद वप्रंदे पुशापरं एकदंताय विद्मिनाशिनेशिवसुदाय श्रीमर्दवूर्दव वो अरंभ होने वाला है आज के हमारे भी जो है हमाचल प्रदेश के पुरू मुख्य मंतरी और कमरा चंपा लोकसर अप्षिक शेपिन के सांसल शिरिमार्च, शांतक मार्जी, पुछी खषनु में पधारने वाले हैं और उनके साथ हमाचल प्रदेश सरकार में स्वास्ति मंत ओ दम ओ लमद अश्याप अस्यत अंप्राह रभ्यम इंद्राने प्रकत इंसानान कर्श्यती शीरम्यत बापनोते अच्चा प्यक्त्वामति श्मरा ग्रेत वैदानी सेहाँ दे बायर वन्दानि बाजया श्रोत्यांन जख्षोस वर्ष्नम्यत बाण नेवजा अलश्याया भुष्नवभशे वदे वुत्करामंतमस अंप्वद्च अंबागुनांभिका प्यमुदा ना रोप्धियंटाम ज्गरुषिदाम इसल्य गर्दोर्दआनो इना इ마र्दोर्टाम वरेल्वै बशताम हुष्णामी जो सथिर्वा स्थो मुथे जर्मक्राम आकर हैं गष्वानलॉभत्वट्वा प्राणीनाम देन आशिदा प्राणा-बाष्वेत्य जनाप्र बबाबेन भार का, एदे बोजिया के मम्सास्राम में दुक्ताम मयान अगा, एद बद्धवाब दिमान स्याखर कर देच्छे पार का, ओख याओ! आप्र बद्धवाबेन रौर्ष पुर्चान हा, एदे बुद्धवाट, आप्रक्र दुद्धवाबेन उक्ताम स्याखर कर देच। आपके सिर्वान मगर्णार तापी हो भापके सिर्व यह सजाब जुलंतर सियं लोगे देव दुट्था मुदारा आप दीनी इन्पन्या सवंदे राख दुट्रिया अस्टम्लाय लिगाजबर नुमाया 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 अलक्षमी और जन्जाबर मुदार मुदा मूदाव लिगश लोगे दुट्रा मुदारा इसलें लोगे दुट्रा मुदारा नुमाया नुमाया न wilde लगसे जापरें, अ भाना हमो जा एव़ना दकडी रहा, जढ़ा निम्षा एमुदा निम्ख्रोगा स sofort रिया कुंद जिली हुआ, जा ने jeeszञ दें जाफना आप्त, छिवात ने वत्पि, आतपा ने अननने फ्ट, आता है रहद हमुद्स इन्ना नगा कॉन रहुत एपसुद पाव भी नबीन कर्के शाकी जहाँ तर्फ टो निगिभाम करिक होंग तार्फबन हर जाता स2000 नमा भाट फाके जन्ग wonders जात्व तेzubिष किंसी न शिंग में वही उद्ाड़ों प्राइवरे में आप तेवारे अधिया, कर दो कर दो कर दो कर दो घदी लाग को कि अहल मोड़ी जही कोना बख fare थैसे गजै ए कि इसा नंवाना प्रिण करें तरी तरी इस नहीं wraps आर थे एवippers कि आ समय हो आटाद पार थे इस स्पाhouse थो भाव ये था प्रिस अ हर आख लोगस हा según ले कम साथ कर दो जाएदेश रहार थाखार, गुटे मीशने रहा हुष रहा हुष रहा मुटन जाएदेश रहा हुष भग को अ ईएधार, खेले, बात्री जाएधार, खेले, रहा हुष रहा हुष बहुताइज कोई दिया स्वार्त मुस्वान गमनादिया बनारबक प्रको का किसी ईए éléments आपक भब सान beerूतान साह्त। किसी ऊसे स्वार्त कहसा क्रें अचै और चृटाइजन आपक क्या प्रद्धिव आम yayर द। मंदल महामत्री जो हमारे ठेल जियाजी है रहर जो हमारे ठेल जोगे जाएथ जाएथ तब श्यू आधार खिल्याभि ट्राइब है पादों जात करें पोरा थाला तो पिंवाक रादा तो अधिरा जो आदि पोरा स्वां चुझार। तबीदात में दाधिया, भृच्च्झा अनापध स्वाहा ओम शाप अडा कोड़ प्रता प्रत्या वर शाप ओम अगुट आप जवाओ भाएंडर भ्यानला स्वाप भाइंदर भ्यानला स्वाप दिवामदा भ्यार्मा स्वाहा प्रॉटा रदी पादा जो पोड़ा पादा बॉड़ा पादा बसने वक्त गरीना वहाई इक्रामो जदो नातिकरा तो सुआ हाँ पजिए पोड़ा पादा जो पोड़ा पादा स्वादा बॉड़ा पोड़ा पादा बॉड़ा पादा बनाइच आवा हनम ना जा जाजर्टाए भी उसर जणतो जत्ब यक्रप्र्म्प्राइन ग accomplishment जाज़ाज़ाजन द वे जाज़े महां वनकन इन्शानारे सेटां आस्ता का यहियं काने कोई जालता दो पुले आवने संदाया आया जाया आव अंदस्वाने संदावादे जालता दो अब आपकुदे को तो में वो बादा जालता तो में बादा गुद्वात में वह तो में वह इंचाज़ नम्तमेवात वह सर्वम्म अम्देव देवादे आप्या पित्र भेश्चु महाइजर खेवचु नमस्वाइव पदायी निचन्रेवन वह अंदस्वादे इस नावस्मेंट को आउजी सभी करें हैं सभी सभी ने करो सक्तैव निचन्रे निचन्रेवात Δा को आउजी सिर्शन्रे पोक्रोष सभी claro पन्गेत d वह सभी ने कर थित्र भेश सभी करें सभी ने करके वह इंचर केत्र वह सध्कलोष सभी प्रेशोंतने करें सभी से निवेदन है कि वो अपना प्रहंस्तान गर्यान कर ले याथ है कि आज चंबा में बाजपी जी की अस्तियों का फिस्वाजिका कारिकरम है इस कारिकरम में हिमाचल प्रदेश के पूरुप साथ हिमाचल प्रदेश सरकार के स्वस्ते मंतरी शिरीमान विपन सिंग परमार जी भी हमारे बीच में हैं और भार्टी जन्ता पार्टी के परदेश के महामंत्री किरपाल प्रमार जी और भार्टी जन्ता पार्टी के परदेश के उपाध्यक श्रीमान अर्जी भारदा जी और चंबा विधानसवा किशित्र के विधायक श्रीमान पवन नेगर जी और चुरा विधानसवा किशित्र के विधायक और विधान सवह में उपाध्यक्ष श्रीमान हांसराज जी, विक्रम जियाल जी, जिला के अध्यक्ष श्रीमान दियस ठाकर जी, और जैसे कि आपको सबको मालूम है कि भार्ट परमशदे श्री आटल विहारी भाजपी जी का जनम 25 दिसंबर 1924 को गवालिर में श्री आटल विहारी भाजपी जी तीन बार भारत के प्रधान मंत्री रहे, आटल जी भहु प्रतिवा की मिसाल थे, वे भारतिया जनसंग के संस्ताफक्ष दस्यों में से एक थे, वे हिंडी के ओजस्वी, कभी, पत्रकार और उचकोटी के वक्ता थे कहा जाता है कि जब अटल जी अपना वक्त देते थे, तो सुनने वालों की आँखों में आशू आ जाते थे, वो विरोधियों के विरोध से नहीं बल्कि प्यार से जवाब देते थे अटल जी देश के, देश की खातरा जीवन ब्रमचारी रहे और संपूरन जीवन को भारत माता की सेवा का लक्षया बना डाला और भारत माता का ये भीर पुत्तर 16 अगस्त 2018 को भारत माता के चर्णों में समा गए, प्रम्तु उनकी सिक्षाएं हमारे लिए उमर भर एक लोग की भांती कारे करेंगे बाजपीर जी चमबा आये थे, उनकी कविताओं में रावी नदी का भी जिकर है आज के दिन उसी रावी नदी में आटल जी की समाइट होंगे, जो कि एक अजब संगम है हमाचर पर्देश के जो पांच अस्तान जो पिवित्तान हैं, उनमें आटल जी की अस्तियों को विसर्जन किया जाएगा और उसी के तहएगा आज जिला चंबा में रावी नदी में जो हम उनकी अस्तियों का भी सर्जन करेंगे तो मैं सबसे पहले सदर के विधाये का शरी पबन नियर से नगेदन करूगा कि वो आएगा मुख्य मंतरी अच्प सांसात चम्मा कांगडा शरी सांता कुमार जी स्वास्ते मंतरी आदली स्वी विपन परमार जी माचल परदेश में उपाद्यक्शों कर डिप्टी स्पिकर स्वी talents राजी परदेश मा मंतरी किर्पाल परमार जी जिला ध्याक सीरी डिया स्टाकर दी जिला मौमती जैसिंग जी बढ़ियाद के बिधाइक पिक्रम जियाल जी पर्मोर के बिधाइक जियराल जी राजी बारदवा जी और चमपा किसेतर से दूदूर से आए हुए मेरे बाई और भेनो आज मैं ये कह सकता हूँ कि चमपा वाशियों के लिए बहुती पावन अबसर है कि हमारे पूर परदानमंतरी एव बाजपा के संताफ़ सिरी अटल भ्यारी बाई पेजी की अस्तियों की परवा के लिए चमपा की रावी नदी को चुना गया मैं सबसे पहले तो अपनी और से और समस्त चमपावासी के और से मानने से बाई पेजी को सचे सर्दा सुमन अस्पिर करता हूँ अटल जी ने अपनी आखरी सांस 16 अगस्त को दिली के एम्स हस्ताल में ली वे प्यानु वर्स की उमर में हम सब को छोड़ कर चले गए मैं बुगान से ये परातना करता हूँ कि उनकी आत्मा को सांती परदान करे बाई पेजी ऐसे विक्ती थे जिनका कोई दुस्मन नहीं था वो चार परदेशों से उन्हों इलेक्शन लड़ी दस बार वो एम्पी रे दो पार राजे सवा के मेंबर रे और वो पहले ऐसे विक्ती थे जिनका कि कोई भी दुस्मन नहीं था इवन ओपोजिशन वाले भी जो है उनकी तारीफ करते थे एक बार किसी ने सोने गांदी जी के कोई अबसमत के तब उन्हों उनको जाड़ा और उन्हों का कि पारिटी के अंगेस्ट बोलो पर तो किसी विक्ती विसेश के अंगेस्ट मत बोलो खासकर हिमाचल के लिए जो है इनकी शती जो है अभी पूरी होगी क्योंकि माचल के साथ बोलो खास प्रेम था मैं माने मुख्यमंत्री जाराम ठाकर जी का धन्यवाद करता हूँ कि उन्होंने उनके नाम पर रखने की वोशना की है और मनाली में अटल जी के नाम पर उन्होंने जो है वो एक पारिक बनाने की भी भूशना की है मैं सब लोगों से ये फ्रातना करता हूँ कि उनके बताईवी विरास्त सची सवाजे उनको यह होगी कि हम उनके बताईवी विरास्त पे चले और मिल जूल कर जो है हम सारा काम करे ये इनके लिए सची सलवजिलिया, धन्यवाद। बर्मोर के विधायक श्री जी अलाजी, और आज जहां ये शुम्रिती सेश अस्थी विसर्जन का कारेकरम हो रहा है। उपाध्यक्ष डॉक्टर अजीब भार्द्वाद जी, हमारे जिला के अध्यक्ष श्री डी अस्थाकुर जी, महामंत्री श्रीमान जैसिंग जी, मंच पर विराजमान, उपस्थी सर्जनों, हमारे आज इस सुम्रिती सेश अस्थी विसर्जन के कारेकरम में उपस्थे, सर्जनों, माताओं, भूं, बहनों, जैसा की बताया गया की सोला तारीक शाम को पांच बजे, शिरी अटल विहरी बाजपाई जी ने अंतिम सांसे ली, एक लंबा राजनितिक जीवन, लगभग पचास वर्ष, उन्होंने भारतिय जनसंग और भारतिय जनता पार्टी की रूप में, इस विचार को प्रतिपादित करने के लिए लगा दिये, मैं ये भी सोच रहा था कि कुछ लोग अपने इस लंबे जीवन में संघर्ष करते हैं, कि हम भी राजनिति में, समाजी कामों में, समाजी क दाइरे में स्थापित हो सकें, पन्तु अपने राजनितिक जीवन के पचास वर्षों में, श्रदे अटल विहारी बाजपाई कुछ ऐसा करके चले गए, जो आने वाली पीडी के लिए, और हम सभी के लिए, इस पूरे समाज के लिए, हमें प्रेरना दे करके, इस दुनिया को छोड़ करके गए, और मैं ये भी पढ़ रहा था कि उन्होंने अपने राजनितिक जीवन में, कई उतार चड़ाब देखे, उन्होंने लिखा है कि जब भारतिय जन्संकी स्थापना हुई, तो अपने विचार को अपने प्रतियाशियों के द्वरा, इस देश के जन्मानस तक पहुँचाना चाहते थे, उन्होंने कहा है कि उस समय हम चुनाब जीतने के लिए नहीं, कि अगर जमानत बच जाती थी, तो हम खुश होते थे, बोटों का मत प्रतिशत बढ़ जाता था पूरे देश में, तो खुशी होती थी, आज चुनाब लड़े जाते हैं सरकारे बनाने के लिए, मैं ये कहना चाहता हूँ कि किन परिस्थितियों में इस विचार को पूरे देश में, जन्मानस तक पहुँचाया होगा, जब पूरे देश में आजादी के बाद, एक विचार और एक पार्टी की तूती बोलती थी, इसलिए इस लंबे राजनितिक जीवन में, मैं ये कहना चाहता हूँ, कि शद्धे अटल जी, विदेश मंत्री रहे, और जब विदेश मंत्री रहे तो उनाइटिड नेशन और्गिनाजेशन में, जब उनको प्रती निजित्व करने का मोका मिला, छोटे बड़े देश अपनी अपनी भाशाओं में, उस उनाइटिड नेशन और्गिनाजेशन को संबोधित करते थे, पहली बाद, विशब की सबसे सकती शाली उस संगठन में, अटल जी ने पहचान, राश्टे भाशा हिंदी में भाशन दे करके बनाई, और जब उन्होंना भाशन दिया था, भाई और बेहनों, उनकी सरव्यापी, पूरे देश में बहुत प्रशंसा हुई थी, ऐसे अनूठे काम, 1999, आज भी हमारे मन, मस्तिक्स और दिमाग में है, कारगिल का उपरेशन, किन परिस्थितियों में बीते थे वो, और उस दवाब में अमेरिका ने कहा था, कि आप इस विवाद को सुलजाना चाहते हैं, तो अमेरिका की राजधानी वाशिंटन में आ जाओ, अटल जी, अटल जी ने जवाब दिया था, कि मेरे देश की समस्या है, ये कहीं अमेरिका के वाशिंटन में नहीं, पर हिंदोस्तान में ही सुलजाई जाएगी, अगर किसी को जरूरत है, तो वो दिल्ली में आए, और जरूरत, और मैं कहना चाहता हूँ, जब तक एक भी व्यक्ति हिंदोस्तान की सीमा से, बाहर हम खदेड नहीं देते, तब तक कोई समझोता नहीं, कोई बात नहीं, कहने का भावार्थ यही है, कि राजनितिक इच्छा, शक्ति जो उनमें थी, उसके कारण, उन्होंने देश को एक नई दिशा दी, हिंदोस्तान की जो दिवस्ताएं थी, वो तीन बार इस देश के परधान मंत्री रहे, तेरा दिन, तीन महीने, और पांच साल, उन्होंने कुछ नए काम किये, इस हिंदोस्तान की नदियों को जोडने का काम किया, और मुझे याद है कि श्री शांता कुमाजी जो अर्मंच पर बैठे हैं, अन्तियोदे अन्योजना, विशव की सबसे बड़ी योजना, देश में भुख मरी से निपने के लिए कारगर योजना, आज अगर लोगों की जोवाम पर ये शवद हैं, अन्तियोदे अन्योजना, ये किस की देन थी, ये देन श्रद्ध अटल विहारी बाजपाई जी की थी, इस देश के सैनिकों को मान समान देने का काम, ये जहां कहीं भी देश की सुरक्षा के लिए अगर वो अपने प्राण निशावर करते थे, तो उनके पार्थिव शरीरों को वहीं नहीं पर उनके घर दौर पर पहुंचाया जाता था, ये प्रियास अगर किसी ने किया, श्रद्धे अटल विहारी वाजपाई जी ने किया, यनि इतना लंबा राजनितिक जीवन और इस राजनितिक जीवन में कुछ नए, कुछ विशेश, अनुकरणिय काम उन्होंने किये, और उनकी बात को इस देश की जनता तो प्रशनसा करती ही थी, पर उस सदन में, मैं पढ़ रहा था कि जब श्रद्धे अटल जी बोलते थे, तो उस समय कांग्रेस का भारी भरकम भहुमत पारलेमेंट में होता था, और इस देश के प्रथम परद्धान मंतरी, श्री जहारलाल नहरू जी भी कहते थे, जो प्रतिवा इस नौजवान में है, श्रद्धे अटल जी में है, एक दिन आएगा, वो इस देश पर शाशन करेंगे, इस देश की कमान को संभालेंगे, इसलिए अदुतिय प्रतिभा, अगर किसी में थी, वो श्रद्धे अटल जी में थी, मैं ये कहना चाहता हूँ, अटल जी का विशेश प्रेम हिमानचल के प्रति, जब कभी भी वो आए, और जब भी आए, तो उन्होंने हिमानचल प्रदेश की खुशाली के लिए कई बार उन्होंने आर्थिक पैकेज की घोशना की, और वो पैसा आया, और मुझे तो ये भी याद है कि जब सरकारें हमारी थी, तब भी जो घोशना की, वो पैसा आया, और मुझे याद है कि 2003 और 2004 में हिमानचल परदेश में कॉंग्रेस की सरकार थी अधरनिया हटल जी मना ली आए शिरी वीर भदर जी उसमें परदेश के मुख्य मंत्री थे उन्होंने अपनी बात रखी उन्होंने कहा कि मैं हिमानचल परदेश को अपना घर मानता हूँ इसलिए आज भी मैं हिमानचल परदेश की खुशाली के लिए घोशना कर रहा हूँ आर्थिक पैकेज की घोशना कर रहा हूँ भाई और बैनों अगर आज आर्थिक और अध्योगिक पैकेज के माध्यम से जो हिमांचल परदेश में खुशाली और द्योग लगे है तो वो अटल विहारी बाजपाई जी की देन है और मैं कहना चाहता हूँ अगर मैं अपने विभाग की बात करूँ तो हिमांचल परदेश में अगर हमारी दवाईयां बनाने की अगर आठ सो कमपनियां हैं तो वो 40,000 क्रोड रुपे का ब्यबसाए हिमांचल परदेश में कर रही है हिमानचल परदेश खुशाली की और बढ़ रहा है और लगभग उसमें से हर तीसरी दवाई वीवियन के इलाके के उद्योगों से बनने वाली उन फेक्ट्रियों से की दवाई है इसलिए हिमानचल परदेश के साथ और विशेश करके मनाली प्रीनी के साथ बहुत एक आतमियता का समन था अंतिम बार वो दो हजार छे और साथ में प्रीनी गाओं में आये थे और वहाँ पर आकर के क्योंकि वो बहु आयामी प्रतिवा के धनी थे वो अच्छे नेता थे पंतु कभी भी थे वो कविताएं भी लिखते थे और कविताओं के साथ साथ वो लेखन के बारे में भी रुची रखते थे एक युग द्रस्ता के रूप में उनकी पहचान है कुछ नेता होते है जो ततकाल सोचते है कुछ लोग कुछ बर्शों की सोचते है पर कुछ नेता पीडियों की सोचते है मैं कहना चाहता हूँ कि जनरेशन टू जनरेशन आने वाली पीडिया नहीं पीडिया अगर पीडियों की अगर किसी ने सोच की है तो वो कोई और नहीं श्रद्धे अटल भ्यारी बाजपाई जी है इसलिए जैसा की हम आज यहां पर इकठे हुए है यहां पर सुम्रिती शेश अल्द अस्थी कलस को यहां इस रावी में प्रोहिप किया जाएगा आप इसके शाक्षी है अधर्निय शांता कुमार जी आज इस महत्वपूर्ण मोके पर आज हमारे मध्या में उपस्तित हुए है यह क्योंकि शांता कुमार जी का भी लंबा राजनितिक जीवन और अटल जी के साथ बहुत पुराना गहर अरिस्था क्योंकि जब अटल जी ने देश में पार्टी खड़ी की थी उसी समय श्री शांता कुमार जी ने भी उनके साथ कدم से कدم मिलाते हुए पार्टी को हर गाउं और हर परदेश के हर कौने में पहुंचाया था इछले कल श्री जैराम ठाकुर जी मनाली में थे व्यास नदी में उनकी अस्तियों को प्रोहित किया गया है तांदी में किया जाएगा शिरी यमना जी में उनकी अस्तियों को प्रोहित किया जाएगा इसलिए हिमाचल परदेश की पांच पवित्र नदियों में ये प्रोहित किया जाएगा और चंबा के लिए भी मैं कहा सकता हूं कि हमारे इस संस्लियक शेतर कांगडा चंबा चंबा क इस परेल में ये कारेकरम हो रहा है आप सभी यहां पर आए आपका धन्यवाद कल सुभा से हम नो बजे से दीब कमल पार्टी कारेले से चले थे सान सान पर उनकी अस्थी कलस का पूजन सरदा सुमन अर्पित किये गए रात को हम बनी खेत थे आज सुभा आज यहां पर पहुँचे मंत्रो चारन के माध्यम से यहां महौल और बढ़िया हो गया इसलिए मैं एक वार पुना श्रद्या नया हिंदोस्तान और नई औजनाय और नई नीकियों के माध्यम से इस हिंदोस्तान को खुशाल बनाया है मैं देख रहा था जब उनके अंतिम संसकार में हम दिल्ली पहुँचे तो बाईो बहनो देश के राश्रपती वहां पर थे उपर राश्रपती वहां पर थे लगभग 21 राज्यों के मुख्यमंत्री वहां पर थे वहां पर सैंकड़ों वहां पर MP थे और लाखों के हिसाब से जनता पार्टी कारियले से उनके साथ चल रही थी इसलिए आज जो पार्टी जिस मुकाम पर पहुँची है इसमें अगर किसी का योगदान है तो श्रद्धे अटल जी का योगदान बहुत है उनके चरणों मैं अपने आपको बारंबार एक बार नहीं बारंबार मैं नत्मस्त करता हूं बहुत बहुत धन्यादा कांग्रा चंबा लोकसवाक्षित्र के सांसत शीमान शांतर जी से उमेधन करों करूं करूं श्री हमसाद जी शी विकम जर्यार जी अवण नजज़ जी शी जियार जी अग्दुन ठाको जी शी किर्वाद बार्मार डॉक्टर राजी भरद्वाद शी टियस ठाको शीरी महुन बार पूर मंत्री और अटल जी के चर्णों में अपनी शब्धा के सुमन चड़ने के लिए जहाओ पस्तर बच्चों भाई बेनों शाषन पर शाषन के सबीछी काईगन अटल जी एक व्यक्ती नहीं थे केवन केवन नेता नहीं थे अटल जी एक विचार थे एक राजनेतिक दर्शन थी पिटी पिटाई राजनीती की रहों पर चलने वाले नहीं थे नई राज बना कर चलने का साहस दिखाने बाले थे उन्होंने एक विचार दिया है राजनीती को वो किसी दल के नहीं थे ये सवयोग था कि हमारी पार्टी के दौरा वो देश की सेवा के लिए आगे बड़े लेकर अटल वहरी बाई दल के नहीं थे देश के नहीं थे पूरे राश्ट के नहीं थे पुरी मानवता का विचार करते थे राजनीती को नई रहा दिखाई देश में अमर्जनसी लगी उन्नीस मेने अंधेरा हुआ हम सब जेलों में गए जेलों से निकले जन्ता ने जबर्दस समर्थन दिया जन्ता पार्टी बने बड़ी आशाओं के साथ जन्ता ने पार्टी बनाई सरकार बनाई अच्छी शुरुआत हुई लेकर लड़ाई जगड़ा हुआ भूट पड़ी पार्टी तूटी सरकार तूटी देश में राजने तिक नास्तिक ता रही थी कोई एक पार्टी सरकार चला नहीं सकती कौन चलाएगा देश की सरकार अच्छी ये नह नया विचार दिया छोड़ो पार्टीों की बाते उठो दलों की दिवारों से उपर नया विचार नया संदेश दलों की दिवारों से उपर उठो और देश का विचार करके एक राश्टी एक गटवन नर मनाया चलो जीता सरकार चलाई और बहुत बढ़िया सरकार चलाई राजरे तक अंधेरे से देश को बाहर निकाला कि कुण्जा में भारती जंसंग बना था बुण्जा से मैं भी जुड़ा तुरुंजा में जेल गया उसी समय से अचल जी के साथ निकट का समन्द रहा मेरे जीवन का अदर्ष तो गीत और विवेकानन रहे लेकर मेरी राजनीती का अदर्ष अचल वहरी बाइच पाईजी रहे मैं स्वामी विवेकानन के दरदर नाराएन मैं कांधी जी के अंतो दे के लिए कमिटेड हूँ और मेरा ये कहना है मैं उसकी विकास को विकास नहीं मानता जो सबसे नीचे की जोपली में रहने वाले गरीब की आँखों के आँसों नहीं पहुँचता जो गरीब की आँखों की आँसों नहीं पौटता जो सबसे नीचे है मैं उसको विकास नहीं मानता इसलिए 77 में पहली बार मौका दिया आप ने तो अंत्योदे अन्योजना अंत्योदे योजना चंबा के इसी चुगान से शुरू की और सबसे नीचे के गरीबों की गरीबी को दूर करने की कोशश की दिल्ली में मंत्री बनाया आपने अनाच के भंडार भरे पड़े थे लेकर पांच करोड़ लोग रात को भूखे सो दे थे अंत्योदे अन्योजना बनाई लेकर धन की कमी के कारण बित्न मंत्रा लेके विरोध के कारण तीन बार मंत्री मंदल में योजना इसी कारण नहीं हुई अटल जी से मैं बात करता था कहते थे बहुत अच्छी योजना है लेकर वित्न बाग विरोध कर रहा है वित्न मंतरी यश्वन से ना जी थे एक अखवार ने खबर चाप टी हिंदोस्तान टाइम ने कि शांताक मार बहुत बढ़िया योजना गरीबों के लिए ला रहे हैं लेकर यश्वन से ना विरोध कर रहे हैं बस फिर विरोध के लिए विरोध होने लगा तीन बार मंतरी मंदल में अंतोदे आनी योजना इसकी कार नहीं हुई मैं बहुत परिशान था जो जोनों कि आन से बंगार बरे बड़े थे 25 दिसंबर अर्टल जी का जनल दिन जिनामीन सड़क योजना शुरू होनी थी आठ दिन पहले अख़वार में ख़बर के काला हांडी में बुकमरी से आथ लोग मर गए ख़वर पढ़ी में बहुत परिशान हुआ उठा अख़वार उठाई अटल जी के पास पहुंचा अटल जी के सामने मैंने अख़वार रख़गी बहुत भाववक थे कभी रिदे थे सम्बे दंशीन थे अख़वार देखी सजब हुई आँखे मेरी तब देखने लगे मैंने का अटल जी मुझे अपना आप और आप अपरादी लग रहे हैं के लिए क्यों मैंने का मैं खादे मंतरी आप परदान मंतरी अनाय से बंदार भरे पड़े हैं और आठ लोग भूग से कालहांगी में बर गए बोले कुछ नहीं देखते रहे मेरी तरफ फिर मेरे मुझे निकल गया मैंने का अटल जी क्या ही अच्छा हो साथ दिन के बार परदान मंतरी गराम शड़ की उज़ना आप शुरू कर रहे हैं क्या ही अच्छा उसी दिन मेरी उज़ना अन्त उदे अन्य उज़ना में शुरू हो जाए मैं वोक्षन नहीं भूल सकता भूले नहीं सजल लेतनों से मेरी तर देखते रहे हैं और फिर अपने अन्दाद पे हाथ ठड़ा करके कहने के शुरू कर दो जो ज़रा मैं लेका अच्छा जी जरा यश्रन सिंजा जी को फोन कर दो फोन उठाया के बने तरह था वो शांता अक्मार की वज़ना है वो भी इसी के साथ शुरू की जाएगी और दो रुपे किलो के हूँ अब दी रुपे किलो चावल देने की दुनिया के गरीबों को खाना देने की दुनिया के सबसे बड़ी योज़ना शुरू ही मैं पसक कहता हूँ आज भी वो योज़ना किसी और नाम से चल रही है अटल जी जैसा कोई परधान मंतरी ना होता तो ये योज़ना उस रूप में उसमें शुरू ना होगी होगी एक संबेदन शील दे संबेदन शील दे मुझे याद है मुझे कुछ बत्रों ने कहा कि आपने बड़ी अच्छी योज़ना शुरू की लेकर कुछ गरीब ऐसे है जो दो रूपे तीन रूपे भी नहीं खरी सकते अनपूर्डा योज़ना बनाई गया अकल जी के पाथ मैंने का अनाज है वेरे पास चित्तावत के रिए और अनपूर्डा योज़ना शुरू की उस समय हमने दस के लोगाना जैसे गरीबों को बिलकुल मुफ्त देने की बाश शुरू की ऐसे प्रधान मंत्री जिनके रिदे में सबसे गरीब बिक्ती के नहीती संब्यदना थी के मंत्री मंडल की मज़ूरी के बना योज़ना शुरू हो गई शुरू ना ही होती मुझे एक और याद है हिमाचल पर शंसा तारीफ करता मैं जब उनके पास गया रायल्टी की बात करने के लिए कल पनात्रा बिदली मंत्री मुझे लेकर के गई कि चलो तुमारी बात वहां करवा देता हूँ देखिए उस समय सहयो की प्यार की राजनी थी अगर दिली के मुख मंत्री की तरह मैं दिली सरकार की दिली सरकार के मंत्री कल पनात्रा है मुझे परदार मंत्री के पास ना ले जाते के लिए तुम रायल्टी की बात करते हो मेरे बस की बात नी है कि पर्दामन्ति जी हूँ तो मैं भारती जल्दा पार्टी का लेगा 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 नाराध उन्हों के खड़े रौब दोबारा ये बात मुझ कहा लो को शरी एक वार्ट के कहा है उस्वर्ण में भारती है पार्टियों की सरकारे होती है उनको सारी बात पताई बहुत कुछ हुए मैंने का उन्होंने कहा था देखो पार्टियों की सरकारे होती है सरकार की कोई पार्टी नहीं होती है सबी सरकारे विकास के लिए होती है मैंने का अचल जी आप ने जाकर बात करनी है हिमाचल को बहुत क्यों निल सकता है अटल जी ने उसी समय समय ते किया नरसंगा रोजी से मिले और छे मेने के अंदर सबसे पहले चमबा की चमेरा और बेरा सुर का समझाओता हुआ कि बारा परसंट बिजली हिमाचल प्रदेश को मुफ्त रोयल्टी के रोपे मिलेगी यह अटल जी के कारण हुआ उसके बाद पूरा समझाओता हुआ कि हिवाचल प्रदेश में जितरी पर योजने लग रही है उन्हें रोयल्टी मिलेगी बारा परसंट मुफ्त बिजली के रोपे आज उस निर्णे के मताबक है बाचल प्रदेश को लगबग शबीस सौ क्रोड रुपे हर साल बिलता है मुझे आप से इतरह कह रहा है अटल जी एक विचार थे अटल जी एक राजनीतिक दर्शन थी अटल जी ने राजनीतिक को नही रहा दिखाई है और वो राज ये है वो बार बार कहा करते थे उनका वाकि आज भी मेरे कानों में गुमता है वो कहते थे दलों की दीवारे बहुत चोटी है राश्टर का मंदर बहुत उचा होता है हम देश की बाद सोचें मिल करके चले मुझे बहुत दुख होता है आज पार्टी आपस में लड़ती है जगरती है विरोद के लिए विरोद करती है शिम्ला से लेकर डिली तक यह बात है मुझे बहुत दुक होता है बहुत दुक होता अठली का संदेश है कि चनाओ लड़ो जो कुछ कहना है कहो एक दूस्रे के खिलाओ ये कुछ उसके बाद मिल करके विकास के लिए कदम से कदम में ला करके काम करो यही काम बार बार उनों ने आज उनके अस्तियों का वे सज्जन हम यहां कर रहे रावी में हिमाचल के साथ बहुत प्याद था तर्मार जी ने का अटल जी ने हिवाचल करदेश को प्यार भी दिया और बहुत कुछ दिया पूरे देश को रने लिए एक विचार दिया मैं तो आज यही कहूंगा कि अटल जी के प्रती पूरे देश ने सद्धा के सुमन चड़ाए तो पूरे देश के थे पूरा देश रोया है पूरे देश ने सद्धा सुमन चड़ाए उनके लिए ले लेकर असली शद्धांज ली का मतल तो यह है अटल जी के विचार को हमापनाएं आज भी इस देश में बीस करोड़ लोग वुख मरी के दाने पर खड़े हैं आज भी सद्धेश में अपराद बढ़ रहे हैं कुछ बाते बढ़ रहे हैं जरूरत है मिलकर सारा सोचे लोग सवह बे जाता हूं बहुत दुख होता है पूरे देश से खबर आती हैं रेप हो रहे हैं जगने अपराद हो रहे लेकर लोक समा में उन अपरादों को रोकने के लिए विचार नहीं होता जगड़ा होता है, शूर शराबा होता है, वाक आउट होता है मैं भगवान से प्राफ्तना करता हूँ पूरे देश ने सभी राजनेतिक धलों ने अटल वहरी वाजबाई जी को शद्धांज लीदी है रभू सब को सद्धुती दे हम दलों की दिवारों सोब पर उठे हम देश की बन्यादी समस्थों के बारे में एकट्चे मिल करके विचार करे कि शद्धनों शोशो एकनॉमिक सर्वे आया था चर्चा होई फिर भूल गए लोग उसमें कहा गया था कि इस देश में पचास करोड लोग इतने गरीब है एक हजार रुपे महिने पर गुदारा करते हैं मैंने दिल्ली में अपनी पार्टी में कहा था इस पर चर्चा हो लोग समा के अंदर सबसे नीचे के गरीब को अपने पाउं पर कैसा खड़ा करें दिरिंदर मौदी जी बहुत योजना इला रहे हैं उन्ही योजनां से विकास हो रहा है सबी पार्टी मिलकर उन्ही योजनां को अगर इकठा आगे करने की कोशश करें कुछ और योजनां के बारे में सुझाओ दे तो बहुत जल्दी उन्ही योजनां में से भी हम देश की समस्यां का समाधान कर सकते हैं हम हमाचल वासी के तक गहें अटल वारी वाज़ पाईजी के में वेक्ति का तूप से और उन्हें जीवन भर बार्दर्शन दिया आज हम केवन उनके अस्तियों को परवाहिद करेंगे यो आटल जी कभी जाते नहीं क्योंकि वो एक विचार थे, एक आदर्श थे इश्वर हम सबको सद्बुद्धी दे, शक्ति दे पूरे देश को कि हम उनके प्रती सच्ची शद्धांजनी दे और उनके जीवन के आदर्शों को अपने जीवन में राजमीती मैलाने की कुशिश करें मैनी शब्दों के साथ अदर्श जी के चन्रों में अपनी शद्धा किसमें चढ़ाता है परमशद्धे हमाचर प्रदेश के पूर मुक्य मंतरी वया कांगला चंबा लोगसावक शद्ध के सांसद श्रीमान शानतर जी से निवेदिन करूंगा और साथ में हमाचर सरकार के स्वस्थे मंतरी श्रीवी परमाजी से और पांचो विदायकों से और जो अरजमी ठाकर जी आए है वो शानतर जी को लेकर जो है आस्तिवर सर्जिन के लिए जाएंगे अटल जी का नाम रहे जब तक सूरे चेंद रहेगा अटल जी का नाम रहेगा अटल जी अमर रहे अटल जी अमर रहे जब तक सूरे चेंद रहेगा अटल जी का नाम रहेगा अटल जी अमर रहेगा अटल जी अमर रहे रामगा बुनगान करिरी राम के गुन गुन चिरंतन राम के गुन गुन चिरंतन राम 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 के गुन गुन चिरंतन राम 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 के गुन गुन चिरंतन राम गुन शुमिरन रतन धन रामगुन सुमिरन रतन धन मनुझ तापो कर विभूशित मनुझ को धनवान करिये धान धरिये रामगान गुनगान करिये रामगान गुनगान करिये स्वगुन ब्रह्म्ह स्वरूप सुन्दर सुजन रंजन रूप सुखकर